हेलो फ्रेंड्स, Holi आने वाली है और Holi में snacks तो बनेंगे ही, तो क्यों ना इस बार gobhi ke pakode बनाए जाए। चलिए पकोड़े बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम गैस पे दो ग्लास पानी चढ़ा देंगे गर्म होने के लिए, उसमें एक चम्मच नमक डाल देंगे। इसमें अब हम गोभी डालेंगे। हमने यहाँ एक गोभी का फूल लिया था, उसको हाथों से उसके फ्लावर्स तोड़ के और उसको धो के ले लिया है। अब हम इसको उबलते हुए पानी में दो मिनट इसको पका लेंगे। हमें बहुत ज़्यादा इसे नहीं पकाना है, बस दो मिनट इसको इस उबलते पानी में पकने देंगे और दो मिनट बाद हम इसे उतार लेंगे, गैस बंद कर देंगे और इसका पानी निकाल देंगे, इसको चलने में छान लेंगे। अब हम इसका बैटर बनाएंगे। हम एक कटोरी बेसन लेंगे और आधी से भी कम कटोरी हम यहाँ चावल का आटा लेंगे। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे, हल्दी से एक बहुत अच्छा कलर आएगा। और एक चम्मच हम यहाँ लाल मिर्च पाउडर लेंगे, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हो। और आधी चम्मच हम यहाँ गरम मसाला लेंगे और थोड़ा सा नमक लेंगे स्वाद के अनुसार। गोभी में हमने नमक डाल दिया था पहले। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका अच्छा सा बैटर बना लेंगे। बहुत ज़्यादा पतला बैटर हमें नहीं बनाना है। Gobhi ke pakode खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं और ये बन भी जल्दी से जाते हैं, तो Holi पे आप इसे ज़रूर बनाइए snacks में, बहुत अच्छे लगेंगे और कम मेहनत में बन जाएंगे। Kota ke dashara mele के gobhi ke pakode तो बहुत famous है। मैंने भी पहली बार वहीं gobhi ke pakode खाए थे। तो इस तरह से हम इसका गाढ़ा सा घोल तैयार कर लेंगे और इसको अच्छे से फेंट लेंगे। ये देखिए बैटर हमारा रेडी है। अब हम इसको ढककर थोड़ी देर रख देंगे जब तक हम हमारी गोभी को तैयार कर लेंगे। ये मैंने गोभी छान कर ले ली है और चार पांच हरी मिर्ची काट कर ले ली है और थोड़ा सा अदरक मैंने यहाँ लिया है घिसकर, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर गोभी में आता है। और अब हम लेंगे थोड़ी सी हींग, हींग से भी अच्छा फ्लेवर आता है गोभी में, पकौड़ों में। अब हम इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। हम इसको हाथ से मिक्स करेंगे अच्छे से। ये देखिए गोभी हमारी बहुत ज़्यादा भी पकी हुई नहीं है, बस इसको थोड़ा सा हमने दो मिनट ही पकाया था।
अब हम इस बैटर में इसको मिला देंगे। मुझे मेरे किसी एक फ्रेंड का कमेंट आया था कि gobhi ke pakode कैसे बनाते हैं, इसीलिए मैं ये वीडियो लेके आई हूँ और मैं उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए helpful होगा। तो चलिए हम पकोड़े बना लेते हैं। हमारा बैटर रेडी है, गोभी हमने इसमें अच्छे से मिक्स कर दी है। अब हम इसमें थोड़ा फ्रेश हरा धनिया डाल लेंगे, जिसको मैंने धोकर और काट कर ले लिया है, और इसको मिक्स करके और चलिए गरम-गरम तेल में हम हमारे gobhi ke pakode fry कर लेते हैं। तो तेल हमारा गरम हो चुका है और अब हम इसमें पकोड़े डाल देंगे। एक एक गोभी उठा के हम अच्छे से बैटर में लिपटी हुई और इसमें डाल देंगे। और इसको अच्छे से क्रिस्पी होने तक हम फ्राई कर लेंगे। ये देखिए पकोड़े हमारे फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसे निकाल लेंगे। इसी तरह से हम सारे पकोड़े फ्राई कर लेंगे। गरम तेल में हम जब भी कोई चीज़ फ्राई करते हैं तो थोड़ी सी सावधानी रखनी होती है, वरना हाथ हमारे जल सकते हैं। तो इस तरह से हम सारे पकोड़े फ्राई कर लेंगे और इन्हें गर्मा गर्म सर्व करेंगे। इसे आप धनिया की हरी चटनी या टोमेटो केचप किसी के भी साथ सर्व कर सकते हो। और ये दही की चटनी के साथ भी अच्छी लगती है। हरी चटनी को आप दही में मिक्स कर दीजिए और अच्छे से फेंट लीजिए, उसके साथ भी ये बहुत टेस्टी लगेंगे। तो ये हमारे क्रिस्पी से टेस्टी gobhi ke pakode ready है। आप इन्हें एंजॉय कीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और आगे आपको कौन सा वीडियो देखना है वो आप कमेंट में लिख दीजिए। Thank you.